Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की जो वीडियो है उसमें 40 क्वेश्चन का एमसीक्यू टेस्ट है, जो कि आपको बीएसएससी मेंस, बिहार दरोगा एसआई के लिए और साथ ही साथ Bihar police के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और जोर शोर से लग जाइए, क्योंकि बिहार दरोगा एसआई का नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है और अपने सक्सेस को श्योर करने के लिए आपको अभी से ही तैयारी में भिड़ना होगा और बिल्कुल जोर शोर से भिड़ना होगा। ये नहीं कि बस तैयारी कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं। बिल्कुल आप सब्जेक्टिव भी पढ़ते रहिए और जो टेस्ट सीरीज मैं प्रोवाइड करवा रही हूँ उसे भी जरूर लगाएं और नोट कॉपी एक जरूर बना के रखें। जो भी क्वेश्चन क्वेश्चन आपको नए लगते हैं या उसमें जरा सा भी डाउट होता है तो उस क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर लीजिए ताकि आप उसका रिवीजन कर सकें। तो चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन है पहला कि सौभाग्य स्कीम का उद्देश्य सर्वव्यापी रूप से क्या प्रदान करना है? आंसर है ऑप्शन बी, घरों की विद्युतीकरण। सौभाग्य योजना या प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना घरों को बिजली प्रदान करने के लिए भारत सरकार की एक परियोजना है। इस परियोजना की घोषणा सितंबर 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। समुद्र में भार, भारत की प्रादेशिक सीमा का विस्तार कहां तक है? आंसर है ऑप्शन बी, 12 समुद्री मील। समुद्र में प्रादेशिक समुद्री सीमा 12 समुद्री मील या फिर 12 नॉटिकल मील तक भारत का संपूर्ण अधिकार है। एक नॉटिकल मील अथवा एक समुद्री मील बराबर होता है 1.8 मील। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन हैं? आंसर है ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री। भारतीय राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान का एक प्रकार है? आंसर है ऑप्शन सी, ग्रेनाइट। और ये जो ग्रेनाइट है इसका रूपांतरित रूप नीस है, जो कि एक आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन लोकहितवाद लोकहितवादी के रूप में लोकप्रिय थे? आंसर है ऑप्शन ए, गोपाल हरि देशमुख। 26वां मालाबार युद्ध अभ्यास 2022 कहां आयोजित किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन डी, जापान के योकोसुका द्वीप के पास। 26वां मालाबार युद्ध अभ्यास क्वाड देशों द्वारा जापान के योकोसुका द्वीप के पास आयोजित किया गया था। क्वाड में चार देश शामिल हैं, कौन कौन से इसे भी आप याद रखें, क्योंकि अगर ये पूछ लिया जाएगा तो आप इसे मिस कर देंगे। तो भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया।
अविश्वास प्रस्ताव निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद से संबंधित है? आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 75। यह संविधान के अनुच्छेद 75 से संबंधित है और इसे केवल लोकसभा में लाया जाता है तथा इसे विपक्ष के किसी सदस्य द्वारा लाया जा सकता है। ऐसे प्रस्ताव के पारित होने से सरकार गिर जाती है क्योंकि सरकार लोकसभा में अपना विश्वास खो देता है। इस प्रस्ताव के लिए लोकसभा में, लोकसभा के कम से कम 50 सदस्यों के समर्थन की जरूरत होती है। निम्नलिखित में से किस पदार्थ से चांदी की वस्तुओं की अभिक्रिया होती है जिससे वे काले पड़ जाते हैं? आंसर है ऑप्शन ए, सल्फर से। चांदी की वस्तुएं खुली वायु में छोड़ने पर काली पड़ जाती है क्योंकि चांदी की वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया से सिल्वर सल्फाइड की परत बन जाती है जो काले रंग की होती है। प्राथमिक इंद्रधनुष बनने में प्रकाश के कितने आंतरिक परावर्तन होते हैं? आंसर है ऑप्शन बी, एक। ध्यान रहे कि प्राथमिक इंद्रधनुष बनने में पूछा जाएगा कितना बार परावर्तन होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, तो एक। और द्वितीयक इंद्रधनुष का निर्माण में, मतलब निर्माण तब होता है जब प्रकाश की किरण का वर्षा की बूंद में दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। कठोर जल को मृदु जल बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस सोडियम यौगिक का प्रयोग किया जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, सोडियम कार्बोनेट का। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण गोल्डन राइस का रंग सुनहरा पीला होता है? आंसर है ऑप्शन डी, बीटा कैरोटीन की उपस्थिति के कारण, और इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद आकस्मिकता निधि से संबंधित है? आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 267 से। निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषण का सूचक है? आंसर है option B, lichen. Monkey mark शब्दावली का उपयोग होता है। आंसर है इसका ऑप्शन ए, कुश्ती में। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? आंसर है इसका ऑप्शन बी, 36वां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। मूल संविधान में सिक्किम भारत का हिस्सा नहीं था। 36वां संविधान संशोधन द्वारा 1975 में उसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। अक्साई चीन किस राज्य में स्थित है?
आंसर है ऑप्शन डी लद्दाख में। कौन सी समिति अर्ध न्यायिक प्रकृति की होती है? आंसर है ऑप्शन बी विशेषाधिकार समिति। पुस्तक लीलावती के लेखक कौन हैं? आंसर है इसका option B Bhaskaracharya. Shake hand grip शब्द किस खेल से संबंधित है? आंसर है इसका ऑप्शन सी टेबल टेनिस से। नायलॉन 66 के निर्माण में किस एसिड का प्रयोग किया जाता है? आंसर है ऑप्शन बी एडिपिक एसिड का। मानव विकास सूचकांक पहली बार कब प्रकाशित हुआ था? आंसर है ऑप्शन ए 1990 में। मानव विकास रिपोर्ट एचडीआर संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी के मानव विकास रिपोर्ट कार्यालय द्वारा प्रकाशित एक वार्षिक मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट है। पहला मानव विकास रिपोर्ट 1990 में पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक द्वारा लॉन्च किया गया था। कुंजरू समिति की स्थापना कब की गई थी? आंसर है ऑप्शन बी 1959 में। 1959 में भारत सरकार ने डॉक्टर हृदयनाथ कुंजरू सॉरी कुंजरू की अध्यक्षता में एक समिति की स्थापना की। इसमें सरकार को हार्दिक शिक्षा, मनोरंजन व विद्यार्थी अनुशासन सदृश विषयों का सुझाव देना था। महिलाओं के लिए जैवलिन का भार होता है। आंसर है ऑप्शन ए 600 ग्राम। ओलंपिक गेम्स के नियमों के अनुसार पुरुष भाला फेंक प्रतियोगिता में भाले की लंबाई 2.6 से 2.7 मीटर के बीच होती है। इसका वजन 800 ग्राम होता है, जबकि महिलाओं के लिए भाले की वजन 600 ग्राम और लंबाई 2.2 से 2.3 मीटर होती है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक श्रम अवशोधक क्षेत्र है? आंसर है ऑप्शन ए प्राथमिक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण और मछली पालन शामिल है। भारत में कुल जनसंख्या का पैंसठ प्रतिशत भाग केवल कृषि कार्य करता है। द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों की संख्या का अनुपात तेरह तथा बीस प्रतिशत है। परमाणु नाभिक के अवयव हैं। आंसर है ऑप्शन बी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। परमाणु के केंद्र में एक नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन स्थित होता है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाता है। निम्नलिखित तत्वों में से कौन सर्वाधिक यौगिक निर्माण करता है? आंसर है ऑप्शन बी कार्बन। आयोडीन युक्त हार्मोन है। आंसर है इसका ऑप्शन ए थायरोक्सिन। निम्नलिखित में से कौन एक रीट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है?
आंसर है ऑप्शन सी, प्रतिषेध। प्रतिषेध रीट न्यायालय में कार्यवाही लंबित करने की दशा में लागू की जाती है जब निचला न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर किसी विषय पर सुनवाई करता है तो ऊपरी न्यायालय प्रतिषेध रीट जारी करके मामला को अपने पास मंगा लेता है। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? आंसर है ऑप्शन डी, भारत सरकार अधिनियम 1935। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन भारत शासन अधिनियम 1935 में उल्लेखित योजना पर आधारित था। इस अधिनियम की सातवीं अनुसूची में संघीय राज्य और समवर्ती सूची में विषयों का विभाजन किया गया था। इसके अतिरिक्त प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त कर केंद्र में द्वैत शासन को लागू किया गया था। वित्त विधेयक के बारे में विशेष उपबंध किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 117 में। निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है? आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी की, भारत के महान्यायवादी की, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक और एक राज्य के राज्यपाल की। राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद 76 के अनुसार भारत के महान्यायवादी, अनुच्छेद 148 के अनुसार नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक तथा अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति करता है। निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? आंसर है इसका ऑप्शन डी। यहाँ पे दिया गया है कि अरुणाचल प्रदेश में पीट मृदा की उपलब्धता होती है, जो कि गलत है, क्योंकि पीट मृदा जो है भारत के मुख्यतः केरल, उत्तराखंड एवं सुंदरबन डेल्टा में पाए जाते हैं। बाकी के ऑप्शन सही है, काली मृदा गुजरात, लाल मृदा तमिलनाडु और काली मृदा जो है ये महाराष्ट्र के भागों में भी पाया जाता है और जलोढ़ मृदा पंजाब। आलमगीरनामा नामक ग्रंथ का संकलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जा किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी, मोहम्मद काजिम। मोहम्मद काजिम द्वारा औरंगजेब के शासन के पहले दस वर्षों के इतिहास का संकलन आलमगीर नाम के नाम से किया गया है। स्वदेश और बहिष्कार पहली बार किस घटना के दौरान संघर्ष की विधि के रूप में अपनाए गए थे? आंसर है ऑप्शन डी, बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन के समय। भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आंसर है ऑप्शन बी, 1925 में। वर्ष 2023 के गणतंत्र दिवस परेड में सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल के रूप में किसे चुना गया है?
आंसर है option D, Punjab regiment centre टुकड़ी को। न्यायाधीश के एक पैनल द्वारा तीनों सेनाओं में से सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग टुकड़ी पंजाब रेजिमेंट सेंटर टुकड़ी को चुना गया। भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व। भारत जो है पूरी तरह से उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। यह आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है और अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर के संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक विस्तृत है। तो यहाँ पूछा गया था सबसे पूर्वी देशांतर, तो सबसे पूर्वी देशांतर हो जाएगा संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। निम्न महाद्वीपों में कौन गोंडवाना लैंड का भाग नहीं है? आंसर है ऑप्शन सी, उत्तरी अमेरिका। गोंडवाना लैंड का पार्ट दक्षिणी अमेरिका, मेडागास्कर जो कि अफ्रीका में है, प्रायद्वीपीय भारत, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका है, जबकि उत्तरी अमेरिका, ग्रीनलैंड, एशिया तथा यूरोप का निर्माण अंगारा लैंड से हुआ है। चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर प्राप्त अपक्षेप किस रंग का प्राप्त होता है? आंसर है ऑप्शन सी, श्वेत रंग का। फेरस सल्फेट क्रिस्टल में विद्यमान जल के अणुओं की संख्या कितनी होती है? आंसर है ऑप्शन डी, सात। तो ये थे 40 क्वेश्चन का एमसीक्यू सेट। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको ये जो टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है इसे बाद में 40 क्वेश्चन से बढ़ाकर 100 कर दिया जाएगा। बस नोटिफिकेशन का वेट कर रही हूँ, नोटिफिकेशन अगर आ जाता है उसके बाद आपको 100 क्वेश्चन का एमसीक्यू टेस्ट देखने को मिलेगा। तो फटाफट से आप बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लें सब्सक्राइब करके, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।